नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, एक बार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है देश के नंबर वन सरकारी यूट्यूब चैनल के अंदर। वहीं दोस्तों, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब एवं इस वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर जरूर करें। तेलंगाना विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है, जिसके अंदर एबीपी न्यूज टाइम्स now फर्जी सट्टा बाजार ने तेलंगाना विधानसभा चुनाव की 119 सीटों का महा Opinion Poll सर्वे जारी कर दिया है। इस Opinion Poll के अनुसार किसकी बन रही है सरकार, किसको हार का मुंह देखना पड़ेगा, इस वीडियो में देंगे हम आपको पूरी जानकारी, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो टीआरएस पार्टी की बात करें तो अठहत्तर सीटें मिल रही है ओपिनियन Opinion Poll के अनुसार। कांग्रेस पार्टी को बत्तीस सीटें और BJP को दो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि चुनाव से पहले BJP पार्टी की कई बड़े दिग्गज नेताओं ने BJP पार्टी को इस्तीफा देकर कांग्रेस पार्टी का दामन थाम लिया। वहीं दोस्तों, कई कुछ वर्षों से brs पार्टी का राज तेलंगाना के अंदर है। क्या कांग्रेस पार्टी brs पार्टी को हरा पाएगी? क्या कांग्रेस पार्टी अपनी सत्ता स्थापित कर पाएगी? इस वीडियो में देंगे हम आपको पूरी जानकारी। वहीं दोस्तों, कर्नाटक में हुई कांग्रेस की बहुमत के साथ जीत से कांग्रेस के नेताओं का हौसला और भी बुलंद। वहीं दोस्तों, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। और बात करें तेलंगाना की सर्वप्रथम सीट रंगारेड्डी की। दोस्तों, रंगारेड्डी में कुल आठ सीटें, आठ में से तीन brs पार्टी को, तीन कांग्रेस पार्टी को और दो BJP पार्टी को प्राप्त होती नजर आ रही है अब की बार। वहीं दोस्तों, बात करी जाए तेलंगाना की अगली सीट निजामाबाद की। निजामाबाद में कुल छह सीटें और सबसे बड़ा बहुमत कांग्रेस पार्टी को मिलता नजर आ रहा है। तीन सीटें brs पार्टी को, दो सीटें और BJP पार्टी को एक सीट प्राप्त होती नजर आ रही है अब की बार। बात करी जाए मनसे सीएल की कुल तीन सीटों पर, तो तीन में से एक सीट brs पार्टी को, दो सीट कांग्रेस पार्टी को और BJP पार्टी का सुपड़ा साफ होता दिखाई दे रहा है, क्योंकि Opinion Poll के अनुसार जीरो सीट पर बैठी है BJP पार्टी। और बात की जाए भारतरी जिला की कुल पांच सीटों पर, तो पांच में से कांग्रेस ने सबको बड़ा ही तगड़ा झटका दे दिया है, क्योंकि यहाँ पर कांग्रेस को तीन सीटें हासिल हुई है, BJP पार्टी को दो सीटें और brs पार्टी को एक सीट पर अपना कब्जा करके बैठी है। बात करी जाए करीमनगर की कुल दो सीटों पर, दो सीटों पर बात की जाए तो brs पार्टी को एक सीट, कांग्रेस पार्टी को दो सीट और BJP को एक सीट का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। वहीं दोस्तों, बात करी जाए अगली सीट हैदराबाद की। हैदराबाद में कुल पंद्रह सीटें हैं, पंद्रह में से सात brs पार्टी को, छह कांग्रेस पार्टी को और दो BJP पार्टी को प्राप्त होते नजर आ रही है अब की बार। वहीं दोस्तों, बात करी जाए अगली सीट अलीदाबाद की, तो अलीदाबाद में कुल दो सीटें हैं, तो दोनों को समांतर सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी brs पार्टी को एक और कांग्रेस पार्टी को भी एक सीट मिलती नजर आ रही है अब की बार। बात करी जाए महबूब नगरी की कुल पांच सीटों पर, तो पांच में से brs पार्टी को तीन सीटें, कांग्रेस पार्टी को दो सीटें और BJP पार्टी को जीरो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। वहीं दोस्तों, सिंधीपेट जिला की कुल चार सीटों पर बात करी जाए तो चार में से बीजे brs पार्टी को दो सीटें, कांग्रेस पार्टी को एक सीट और BJP पार्टी को भी एक सीट का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। वहीं बात की जाए जनगांव की कुल तीन सीटों पर, तो तीन में से brs पार्टी को दो सीटें, कांग्रेस पार्टी को एक सीट और BJP पार्टी को जीरो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। वही दोस्तों बात करी जाए अगली सीट सूर्यपेट जिला की कुल चार सीटों पर, तो चार में से दोनों को समांतर सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी brs पार्टी को दो और कांग्रेस पार्टी को भी दो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। वहीं दोस्तों बात करी जाए वारंगल अर्बन की कुल तीन सीटों पर, तो तीन में से दो brs पार्टी को, जीरो कांग्रेस पार्टी को और एक BJP पार्टी को प्राप्त होती नजर आ रही है अब की बार। वहीं दोस्तों बात करी जाए अगली सीट गढ़वाल जिला की कुल दो सीटों पर, तो दो की दो brs पार्टी को प्राप्त होती नजर आ रही है। वहीं कांग्रेस पार्टी को जीरो और कमल मुरझाया हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। वहीं दोस्तों बात करी जाए अगली सीट भोंगीर जिला की कुल दो सीटों पर, तो यहाँ पर फिर पिछली सीट की तरह brs पार्टी को दो सीट, कांग्रेस पार्टी को जीरो और अन्य के खाते में भी जीरो सीट जाती नजर आ रही है अब की बार। बात करी जाए वारनापर्ती की कुल एक सीट पर, तो एक सीट पर फिर अपनी सत्ता स्थापित करने के लिए brs पार्टी को एक सीट, कांग्रेस पार्टी को जीरो और BJP के खाते में भी जीरो सीटें जाती नजर आ रही है अब की बार। बात करी जाए कुम्हार जिला भीम की, तो यहाँ पर कुल दो सीटें और एक कांग्रेस पार्टी को और एक brs पार्टी। वहीं दोस्तों कांग्रेस और brs टक्कर में चलती हुई दिखाई दे रही है अब की बार। वहीं दोस्तों बात करी जाए अगली सीट कमरेडी की कुल तीन सीटों पर, तो तीन में से brs पार्टी को दो सीट, कांग्रेस पार्टी को एक सीट और BJP पार्टी को जीरो सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है अब की बार। वहीं दोस्तों बात करी जाए अगली सीट नालगोड़ा की कुल छह सीटों पर, तो छह में से brs पार्टी को सबसे महत्वपूर्ण तीन सीटें, कांग्रेस पार्टी को दो सीटें और BJP को एक सीट हासिल होती नजर आ रही है अब की बार। वहीं दोस्तों बात करी जाए अगली सीट मेडक जिला की, मेडक में कुल दो सीटें और दोनों को समांतर सीटों का आकलन होता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी brs पार्टी को एक सीट और कांग्रेस पार्टी को भी एक सीट प्राप्त होती नजर आ रही है। वहीं BJP को जीरो सीटें हासिल होती नजर आ रही है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।